तो दोस्तों, मैं आपसे इस वीडियो में Mothers Day 2023 के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि Mothers Day 2023 में कब और कौन से दिन आने वाला है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Mothers Day 2023 के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं और साथ में कुछ Facts के बारे में भी आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। अगर आपको जानना है कि 2023 में कौन-कौन से फेस्टिवल्स कौन-कौन से दिन आ रहे हैं, तो मैंने पहले से ही उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक Mothers Day के ऊपर जनरल नॉलेज का क्वेश्चन मैं आपसे एक पूछना चाहता हूं। तो प्रश्न यह है कि when was the first Mother's Day celebrated, यानी पहला Mothers Day कब सेलिब्रेट किया गया था। पहला ऑप्शन है आपका 9 मई 1913, दूसरा ऑप्शन है आपका 9 मई 1914 और तीसरा ऑप्शन है आपका 9 मई 1915। और इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन 2, जो है 9 मई 1914। तो पहला Mothers Day 9 मई 1914 को मनाया गया था। अभी आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि 2023 में Mothers Day आखिर इंडिया में कब आने वाला है। तो 2023 में Mothers Day 14 मई 2023 को मनाया जाएगा और इस दिन संडे यानी रविवार का दिन आ रहा है। Mothers Day हर वर्ष मनाया जाता है और इसको पूरी दुनिया में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। अभी आपसे मैं Mothers Day Facts के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहला फैक्ट है कि सेकंड संडे इन मई। जी हाँ दोस्तों, जो Mothers Day होता है वो हर वर्ष मई के दूसरे संडे को सेलिब्रेट किया जाता है। जब जब मई के महीने का दूसरा संडे होता है उस दिन Mothers Day को सेलिब्रेट किया जाता है। बहुत सारे कई ऐसे देश हैं जो मई के महीने में मदर डे को सेलिब्रेट नहीं करते, वह किसी और महीने में मदर डे को सेलिब्रेट करते हैं। पर इंडिया में जो Mothers Day होता है वो मई के दूसरे रविवार को सेलिब्रेट किया जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि 2023 में जो Mothers Day है वो 14 मई को सेलिब्रेट किया जाएगा। तो दूसरा दोस्तों फैक्ट है कि फ्लावर बाइंग डे। तो Mothers Day के दिन कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो फ्लावर्स को खरीदते हैं। इस दिन काफ़ी बड़ी मात्रा में फ्लावर्स को खरीदा जाता है और एज ए गिफ्ट के तौर पर मदर को दिया जाता है। फ्लावर्स के अलावा ग्रीटिंग कार्ड भी खरीदे जाते हैं जो कि मदर को एज ए गिफ्ट दिए जाते हैं। तो आप भी नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो कि Mothers Day पर आप कौन सा ऐसा गिफ्ट है जो आप अपनी मदर को देना चाहते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे Mothers Day 2023 के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।